Hello friends, welcome back to my YouTube channel Vaishnavi free education classes. तो तो इसके पहले हमने चैप्टर सेवन कंप्लीट किया था, ठीक है। आज हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर एट, जिसका नाम है भारत का भौतिक स्वरूप, ठीक है। अगर आपने पिछली वीडियोस, पिछली क्लासेस नहीं देखी हैं तो हमने प्लेलिस्ट बना दी है ज्योग्राफी कंप्लीट क्लास सिक्स के नाम से, तो आप उसको कंप्लीट देख लीजिए। फिर आज हम आठवां चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे। तो क्या है चैप्टर का नाम? भारत का भौतिक स्वरूप, ठीक है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लोगों में शेयर कर दीजिए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमने अंडरलाइन कर दिया है सभी जगह जो इम्पोर्टेंट था। तो पढ़ते हैं, हमारे गांव या शहर की ज़मीन कहीं ऊंची, कहीं नीची, कहीं समतल, कहीं टीले आदि रूपों में दिखाई देती है। यह हमारे क्षेत्र का भौतिक स्वरूप है। इसी प्रकार हमारे देश भारत का भौतिक स्वरूप भी विविधतापूर्ण है। कहीं ऊंचे नीचे पर्वत हैं तो कहीं हरे भरे मैदान, कहीं पठारी भूमि है तो कहीं मरुस्थलीय भूमि है, कहीं तटीय मैदान है तो कहीं द्वीप समूह। इन विविधताओं के आधार पर भारत के भौतिक स्वरूप को पांच भागों में बांटा गया है। तो क्वेश्चन बन जाता है कि भारत के भौतिक स्वरूप को कितने भागों में बांटा है, तो पांच भागों में, ठीक है। अब ये पांच भाग कौन-कौन से हैं देखते हैं। पहला है उत्तर का पर्वतीय मैदान, फिर है उत्तर का मैदानी भाग, फिर है थार का मरुस्थल, फिर है दक्षिण का पठारी भाग और समुद्री तटीय मैदान एवं द्वीप समूह। तो ये पांच भाग हैं कौन से? भौतिक स्वरूप के आधार पर भारत के, ठीक है। अब देखते हैं सबसे पहले हिमालय की उत्पत्ति के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। जो आज हिमालय पर्वत है, आज से करोड़ों वर्ष पहले ये हिमालय पर्वत की जगह पर क्या था? एक सागर था। क्या नाम था उसका? टेथिस सागर नाम था। इस विशाल सागर के उत्तर में अंगारा लैंड और दक्षिण में गोंडवाना लैंड नामक दो भूभाग थे। उत्तर में क्या था? अंगारा लैंड, दक्षिण में गोंडवाना लैंड। बस इतना याद रखना है। और ये जो हिमालय है ये विश्व की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला है, ठीक है। जो हिमालय है ये विश्व की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला है, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं उत्तर का पर्वतीय भाग के बारे में। जो अभी हमने पांच भाग देखे हैं उनमें से पहला क्या था? उत्तर का पर्वतीय भाग। तो अब देखते हैं, भारत की उत्तरी सीमा पर एक विशाल पर्वत श्रृंखला है जो पश्चिम से पश्चिम में जम्मू कश्मीर से लेकर पूरब में अरुणाचल प्रदेश तक विस्तृत है। पश्चिम में इसकी चौड़ाई अधिक है और पूरब में कम है। इसे हिमालय के नाम से जाना जाता है। तो देखिए, इसका विस्तार कहाँ से कहाँ तक है? तो ये जम्मू कश्मीर से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक है। ठीक है, पहला क्वेश्चन हो गया। दूसरा है जो जम्मू कश्मीर में है, इधर पे इसकी चौड़ाई ज़्यादा हो जाती है, जबकि अरुणाचल प्रदेश में पहुँचते पहुँचते इसकी चौड़ाई में कमी आ जाती है। ठीक है, अब हिमालय का अर्थ है हिमधन आलय, अर्थात बर्फ का घर। उत्तर के पर्वतीय क्षेत्र को चार समांतर श्रेणियों में बांटा जाता है। कौन सी? चार समांतर श्रेणियों में। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। पहली श्रेणी आती है ट्रांस हिमालय। क्या आती है? ट्रांस हिमालय। ट्रांस हिमालय में ये हिमालय पर्वत के सबसे उत्तर में स्थित है स्थित है और इसमें मुख्यतः क्या है कि सॉरी कल काराकोरम, लद्दाख और कैलाश पर्वत, ये तीनों मिलते हैं। ये तीनों श्रेणियां कहाँ पर पाई जाती हैं? ये ट्रांस हिमालय में पाई जाती हैं और ये सबसे ऊपर पड़ता है ट्रांस हिमालय। यहाँ का सर्वोच्च पर्वत शिखर क्या है? काराकोरम श्रेणी पर केटू है। क्या है? केटू है, जिसकी ऊंचाई कितनी है? 8611 मीटर है। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या क्या बनेगा? यह हिमालय का सबसे उत्तरी भाग है और यहाँ पर कौन कौन सी श्रेणियाँ हैं? काराकोरम, लद्दाख, कैलाश पर्वत, ये सब श्रेणियाँ कहाँ हैं? ट्रांस हिमालय में है। सर्वोच्च शिखर इसका क्या है? सर्व काराकोरम श्रेणी पर केटू है, जिसकी ऊंचाई कितनी है? 8611। ठीक है, फिर दूसरा आता है हिमाद्री। पहला कंप्लीट हो गया ट्रांस, फिर इसके नीचे आता है हिमाद्री श्रेणी। इसी को हम बृहत हिमालय कहते हैं या हिमाद्री कहते हैं। ठीक है, यह हिमालय की सबसे उत्तरी पर्वत श्रृंखला है, सबसे उत्तरी पर्वत श्रृंखला है, जबकि सबसे ऊपर क्या है? ट्रांस हिमालय। फिर इसके बाद आता है वृहद हिमालय या हिमाद्री, इसी को कहते हैं। इस श्रृंखला में विश्व के ऊंचे ऊंचे शिखर पाए जाते हैं। संसार का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट कहाँ पर है? ये नेपाल में इसी श्रृंखला में पाया जाता है, जिसे हिमाद्री कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं इसको? वृहद हिमालय। और ये सबसे ऊंचा है और ऊंचे ऊंचे शिखर पाए जाते हैं इसमें। ठीक है, तो ये देखिए, देखते हैं, यहाँ पर है, यहाँ पर होता है ट्रांस हिमालय। ठीक है, ऐसे होता है ट्रांस हिमालय। फिर ये गया है हिमाद्री, फिर गया है मध्य हिमालय, फिर नीचे गया है ये शिवालिक श्रेणी। पहले हम तीनों बता दें, फिर इसमें हम समझा देंगे तो अच्छे से आ जाएगा समझ में। ठीक है, फिर आता है माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई जो है वो समुद्र तल से कितनी है? 8850 है। इस श्रृंखला पर अनेक हिमनद मतलब ग्लेशियर हैं जिनसे कई नदियां निकलती हैं। तो पहला हमने पढ़ा ट्रांस हिमालय, फिर दूसरा पढ़ा हिमालय, वो सॉरी मध्य हिमालय जिसे हम हिमाद्री कहते हैं।
सॉरी बृहद हिमालय। अरे क्या बोल रहे हैं हम, देखिए पहले पढ़ा हमने ट्रांस हिमालय, फिर दूसरा हमने पढ़ा हिमाद्री, जिसे हम क्या कहते हैं, बृहद हिमालय कहते हैं। ठीक है, पहले में था काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, ये सब पहले में था। दूसरे में क्या हमने देखा, सर्वोच्च शिखर देखे हमने, ऊंचे ऊंचे पहाड़ देखे, ठीक है, और यहाँ पर हिमनद भी देख ली हमने। फिर आती है हिमाचल श्रेणी। तीसरी क्या आती है, हिमाचल श्रेणी, इसी को हम क्या कहते हैं, मध्य हिमालय कहते हैं। ठीक है, अब आता है ये इधर पर श्रीनगर, शिमला, कुल्लू, डलहौजी, नैनीताल, अल्मोड़ा, दार्जिलिंग जैसे अनेक आकर्षक और स्मर सॉरी स्मरणीय पर्यटक स्थल हैं। पश्चिम में हिमाद्री और हिमाचल श्रृंखला के बीच कश्मीर की स्मरणीय घाटी बन गई है और यहाँ की डल झील पर्यटकों के लिए आकर्षण का केंद्र है। तो देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन बनेगा कि हिमाचल श्रेणी को और दूसरे नाम से क्या जानते हैं, मध्य हिमालय के नाम से। फिर आता है श्रीनगर, शिमला, कुल्लू, डलहौजी, नैनीताल, अल्मोड़ा, दार्जिलिंग, ये सब कहाँ पड़ती हैं, ये इसी मध्य हिमालय में पड़ती हैं और यहाँ पर सब पर्यटक स्थल हैं। ठीक है, तो पहली हमने देखी ट्रांस हिमालय, फिर देखी बृहत हिमालय जिसको हम हिमाद्री कहते हैं, फिर देखा हमने मध्य हिमालय जिसे हम कहते हैं हिमाचल श्रेणी। समझ गए। फिर अब लास्ट आता है जो चौथी श्रेणी आती है वो है शिवालिक श्रेणी। यह हिमालय के सबसे दक्षिण में स्थित श्रृंखला है। इसमें इसी को हम क्या कहते हैं, उप हिमालय कहते हैं, और यह कम ऊंचाई पर बनी हुई है। और यहाँ पर क्या है इम्पोर्टेंट कि यहाँ घने वन पाए जाते हैं। ठीक है, अब देखिए क्या होता है कि हिमालय पर्वत से हमें क्या-क्या लाभ हैं। अब हमें इनके लाभ देखने हैं। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं हिमालय पर्वत से लाभ। तो पहला आता है हिमालय पर्वत भारत के उत्तर में पश्चिम से पूरब, अभी पढ़ा हमने पश्चिम से पूरब की ओर एक पहरेदार के रूप में स्थित है। यह बाह्य आक्रमण से भारत की रक्षा करता है। तो ये हो गया पहला पॉइंट। फिर आता है यह उत्तर की ओर आने वाली ठंडी हवाओं को रोक कर हमारी जलवायु को शुष्क और ठंडी होने से बचाता है। साथ ही दक्षिणी मानसून के समय आने वाली मानसूनी हवाओं के मार्ग में बाधा उत्पन्न कर वर्षा कराने में सहायक होता है। तो ये हो गया दूसरा पॉइंट। फिर आता है विभिन्न रोगों के उपचार के लिए हिमालय पर्वत से अनेक जड़ी बूटियां प्राप्त होती हैं। ये तीसरा पॉइंट हो गया। फिर आता है हिमालय पर्वत पर अनेक स्मरिक स्मरणीय स्थल हैं जो पर्यटन को बढ़ावा देकर हमारी अर्थव्यवस्था को मजबूत बनाते हैं। तो ये चारों पॉइंट उम्मीद है समझ गए होंगे। ठीक है, तो अब हमने देखा उत्तर का पर्वतीय मैदान हमारा पूरा कंप्लीट हो गया, जिसे चार भागों में बांटा था। पहला था ट्रांस, देखिए बार बार हम इसलिए बोल रहे हैं कि आपको याद हो जाए, ठीक है, इसलिए नहीं कि हम बस ऐसे ही बोलने का हमें शौक है, याद होने के लिए ही हम बोल रहे हैं कि पांच भागों में भौतिक स्वरूप से बांटा गया था भारत को, ठीक है। उसमें से पहला पार्ट था भारत का पर्वतीय, उत्तर का पर्वतीय मैदान, और उत्तर के पर्वतीय मैदान को चार भागों में बांटा गया था। कौन कौन से? ट्रांस हिमालय, वृहद हिमालय जिसे हम क्या कहते हैं, हिमाद्री कहते हैं। फिर आता है तीसरा, तीसरा आता है मध्य हिमालय जिसे हम हिमाचल हिमालय कहते हैं, और फिर चौथा लास्ट आता है शिवालिक हिमालय जिसे हम उप हिमालय भी कहते हैं। समझ गए होंगे। चलिए अब यहाँ से दूसरा पॉइंट आता है हमारा उत्तर का मैदानी भाग। अभी हमने उत्तर का पर्वतीय भाग कंप्लीट किया है, अब मैदानी भाग की तरफ बढ़ेंगे। तो यहाँ पर बाबर, भाबर और तराई क्षेत्र आता है। तो हिमालय से उतरकर मैदान की ओर आने वाली नदियाँ अपने साथ बड़े-बड़े बोल्डर, कंकड़, पत्थर एवं अन्य अवसाद बहाकर लाती हैं। नदी द्वारा शिवालिक के सहारे 8 से 16 किलोमीटर की चौड़ाई में इन अवसादों का निक्षेप होता है। क्या होता है? निक्षेप होता है, इसे ही भाबर कहते हैं। मतलब नदी द्वारा शिवालिक के सहारे 8 से 16 किलोमीटर की चौड़ाई में इन अवसादों का निक्षेप किया जाता है, इसे क्या कहते हैं? भाबर कहते हैं। यहाँ नदियाँ पत्थरों एवं अन्य अवसादों के नीचे विलुप्त हो जाती हैं। आगे ये नदियाँ पुनः धरातल पर दिखाई देती हैं। भाबर के सहारे एक नम एवं दलदली क्षेत्र का निर्माण होता है जिसे हम तराई कहते हैं। भाबर एवं तराई क्षेत्र में जैव विविधता युक्त विस्तृत वन पाए जाते हैं और दुधवा राष्ट्रीय उद्यान इसी क्षेत्र में है। कौन से क्षेत्र में है? तराई क्षेत्र में। भाबर एवं तराई का क्षेत्र आगे जाकर भारत के विशाल मैदान में मिल जाता है। ठीक है, क्या? बाबर एवं तराई का क्षेत्र जो है वो किसमें मिल जाता है? मैदान में मिल जाता है। तो समझ गए, जैसे ये पहाड़ है, समझाते हैं हम आपको। जैसे ये पहाड़ है कौन सा? शिवालिक, जो अभी अभी हमने पढ़ा चौथी श्रृंखला थी शिवालिक, उसी वही है ये शिवालिक। अब देखिए यहाँ पर छोटे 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 जब नदियों से, नदियाँ जब पहाड़ से निकलेंगी तो छोटे छोटे पत्थर को काटते छांटते यहाँ पर पत्थर होते हैं, ठीक है। तो जब नदियाँ आती हैं तो ये पत्थरों के नीचे घुस जाती हैं, ठीक है, पत्थरों के नीचे घुस जाती हैं और फिर थोड़ी दूर जाके ये पत्थरों के ऊपर आ जाती हैं। पत्थरों के जहाँ पर छोटे छोटे कंकड़ बचते हैं तो यहाँ पर पानी ऊपर आ जाता है। तो ये वाला जो क्षेत्र हो जाता है ये होता है भाबर क्षेत्र होता है। और यहाँ पर जहाँ पानी दलदल हो जाता है और थोड़ा सा मतलब दलदली टाइप का हो जाता है, नमी हो जाती है, उसको हम कह देते हैं तराई क्षेत्र। ठीक है, समझ गए, बस यही लिखा है। फिर आता है हिमालय के दक्षिण में भारत का विशाल मैदानी भाग स्थित है। यह विश्व का सबसे विस्तृत समतल मैदान है जो भारत में लगभग 2400 किलोमीटर की लंबाई में फैला है। ठीक है, इसका ढाल पश्चिम से पूरब की ओर है।
यह मैदान सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र और इनकी सहायक नदियों के द्वारा लाई गई उपजाऊ जलोढ़ मिट्टी से बना है। हम नदी तंत्र के आधार पर इस मैदानी भाग को कितने हिस्सों में बांटते हैं? तीन हिस्सों में, नदी, सिंधु नदी और गंगा नदी और ब्रह्मपुत्र नदी। ठीक है, तो अब देखिए यहाँ से ये थोड़ा पॉइंट जो लिखे हैं इसको पढ़ लेते हैं। ठीक है, तो जलोढ़ मिट्टी क्या होती है? नदियों के द्वारा लाई गई बहुत महीन जल उपजाऊ मिट्टी को क्या कहते हैं? जलोढ़ मिट्टी कहते हैं। फिर आता है नदी तंत्र किसको कहते हैं? तो किसी नदी और उसकी सहायक नदियों को नदी तंत्र कहते हैं। ठीक है, फिर आता है सहायक नदी किसे कहते हैं? एक नदी जो किसी मुख्य नदी में आकर मिलती है और अपने जल को मुख्य नदी में विसर्जित करती है, क्या कहलाता है? सहायक नदी कहलाता है। ठीक है, इधर से ये कंप्लीट हो जाता है। फिर अब ये जो सिंधु नदी तंत्र पढ़ रहे हैं तो वो आ जाता है। ठीक है, तो सिंधु नदी तंत्र पढ़ते हैं अब। सिंधु नदी तंत्र की मुख्य नदी सिंधु और सहायक नदियों से मिलकर बनती है, जैसे झेलम, चेनाब, सतलज, रावी, व्यास। ये किसकी सहायक नदियां हैं? ये सिंधु नदी की सहायक नदियां हैं। यह नदी तंत्र जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और पंजाब में फैला हुआ है। सिंधु नदी का उद्गम स्थल क्या है? तिब्बत में मानसरोवर झील के निकट से निकलती है। ठीक है, ये हो गई बात सिंधु नदी तंत्र की। अब आता है गंगा नदी तंत्र का। तो इसकी मुख्य नदी गंगा और सहायक नदियां इसकी कौन-कौन सी हैं? यमुना है, घाघरा है, गंडक है, गोमती है, कोशी है। ये सब किसकी हैं? ये गंगा नदी तंत्र की सहायक नदियां हैं। उत्तरी मैदान के अधिकांश भाग में ये फैला हुआ है और गंगा नदी का उद्गम स्थल भारत में, भारत में स्थित कौन? हिमालय में गंगोत्री हिमनद से होता है। समझ गए? ये हो गई बात गंगा की। अब आती है ब्रह्मपुत्र नदी की। तो इसकी जो <clears throat> सहायक नदी कौन सी है? लोहित, दिबांग, तिस्ता, ये सब किसकी हैं? ये ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदियां हैं। फिर आता है यह नदी तंत्र अरुणाचल प्रदेश और असम में विस्तृत है। ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम स्थल भी कहाँ पर है? ये तिब्बत के मानसरोवर झील के निकट है। ठीक है, अब देखिए जो उत्तर का मैदानी भाग है वो भारत के लिए किस तरह से इम्पोर्टेंट है ये देख लेते हैं। नदियों द्वारा लाई गई मिट्टी से बने ये मैदान कृषि के लिए बहुत उपजाऊ होते हैं। फलस्वरूप यहाँ कृषि एवं पशुपालन पर आधारित उद्योगों का विकास हुआ है। फिर आता है भूमि के समतल होने के कारण यहाँ सड़क व रेल परिवहन का विकास अपेक्षाकृत आसानी से हुआ है। फिर आता है नदियों का क्षेत्र होने के कारण उनसे नहरें निकाली गई हैं और सिंचाई व जल परिवहन का विकास किया गया है। ठीक है, ये दो पॉइंट लिखे हैं, पढ़ लेते हैं। ब्रह्मपुत्र नदी चीन, भारत और बांग्लादेश में बहती है, तीन देशों में। ब्रह्मपुत्र नदी कौन-कौन से देश में? चीन में और भारत में और बांग्लादेश में बहती है। इसे चीन में सांगपो बहुत इंपॉर्टेंट है।
चीन में सांगपो, बांग्लादेश में मेघना या जमुना कहते हैं और गंगा नदी को बांग्लादेश में क्या कहते हैं? पद्मा कहते हैं। ठीक है, तो हमारा उत्तर का पर्वतीय क्षेत्र कंप्लीट हो गया, उत्तर का मैदानी क्षेत्र कंप्लीट हो गया। अब आता है थार का मरुस्थल। <clears throat> इसके बारे में पढ़ते हैं। फिर तो क्या है, भारत के पश्चिमी भाग में मरुस्थल स्थित है, जिसे थार का मरुस्थल या भारतीय मरुस्थल कहते हैं। ये भारत के उत्तरी मैदान के दक्षिण पश्चिम में अरावली पर्वत से लेकर पाकिस्तान की सीमा तक फैला है। यह शुष्क, गर्म तथा रेतीला स्थल है। इसी कारण यहाँ वनस्पति की मात्रा बहुत कम पाई जाती है। यहाँ की मुख्य नदी कौन सी है? लूनी है। यहाँ पर पाई जाने वाली खारे पानी की झील कौन सी है? सांभर में नमक उत्पादन किया जाता है। तो ठीक है, तो थार का मरुस्थल बस इतना ही पढ़ना है। फिर आता है दक्षिण का पठारी भाग। उत्तर के विशाल मैदान तथा तटीय भागों में बीच दक्षिण का पठार या प्रायद्वीपीय पठार स्थित है। यह पठार प्राचीन कठोर यह पठार प्राचीन कठोर रवेदार चट्टानों से मिलकर बना है। यह आकृति कैसी है? त्रिभुजाकार है। इसका धरातल काफ़ी ऊंचा नीचा है। इस क्षेत्र में कई पहाड़ी श्रृंखलाएं या घाटियां स्थित हैं। यह पहाड़ यह पठार उत्तर पश्चिम में अरावली, उत्तर में विंध्य और सतपुड़ा श्रृंखलाओं तथा दक्षिण में पूर्वी एवं पश्चिमी घाटों से घिरा है। दक्षिण के पठार को हम कई उपभागों में बांटते हैं। इनमें प्रमुख है मालवा का पठार, फिर छोटा नागपुर का पठार, फिर दक्कन का पठार। ठीक है, तो ये पढ़ लेते हैं थोड़ा सा। ये है दिया है धरातल का वह भाग जो ऊपर, जो पर्वत से नीचे और मैदान से ऊंचा होता है तथा जिसकी ऊपरी सपाट हो, ऊपरी भाग जो है सपाट हो, ढाल सामान्य हो तथा किनारे ढाल तीव्र हो, क्या कहलाता है? पठार कहलाता है। ठीक है, अब हम देख लेते हैं पठा मालवा का पठार। दक्षिण के पठार के पश्चिमी भाग में मालवा का पठार स्थित है। यह उत्तर की ओर ढाल ढालदार है। कहाँ पर? ये उत्तर की ओर ढालदार है और अंततः उत्तर के मैदानी भाग में मिल जाता है। यमुना नदी की कुछ सहायक नदियों जैसे चंबल, बेतवा आदि का यह उद्गम स्थल इसी पठार पर है। ठीक है, फिर आता है छोटा नागपुर का पठार। दक्षिण के पठार के उत्तरी पूर्वी भाग में छोटा नागपुर का पठार स्थित है। यह क्षेत्र लोहा और कोयला जैसे खनिजों से समृद्ध है। ठीक है, फिर आता है दक्ष फिर आता है दक्कन का पठार। विंध्य और सतपुड़ा पर्वत श्रृंखलाओं के दक्षिण में दक्कन का पठार स्थित है। इसका ढाल पश्चिम से पूरब की दिशा में है। यहाँ पर पूरब की ओर बहने वाली अनेक नदियाँ महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी आदि हैं, जो बंगाल की खाड़ी में अपने जल का विसर्जन करती हैं। कहाँ पर? बंगाल की खाड़ी में। किंतु नर्मदा और ताप्ती नदियों का बहाव जो है वो कहाँ पर है? पश्चिम की ओर है। यह अपने जल का विसर्जन किस सागर में? अरब सागर में। आता है पश्चिमी घाट के बारे में। पश्चिमी घाट को ही क्या कहते हैं? सह्याद्री। इसका विस्तार एक समान है, जबकि पूर्वी घाट जो है बीच में कटा फटा है। ठीक है, तो जो पश्चिमी घाट है ये एक समान है इसका जो विस्तार है ये एक समान है और जबकि पूर्वी जो घाट है ये कटा छटा है। समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट पर चलते हैं। अब पठारी भाग का क्या महत्व है अपने भारत में, इसको देख लेते हैं। दक्षिण के पठार की प्राचीनतम शैलों में अधिकांश खनिज जो पाए जाते हैं इधर पे, कहाँ पर? पठार में। फिर आता है तीव्र ढाल युक्त होने के कारण प्रायद्वीपीय पठार में जल विद्युत उत्पादन केंद्रों की स्थापना सहज संभव है। इस पठार में सागौन, चंदन तथा अन्य बहुमूल्य वृक्ष पाए जाते हैं। यहाँ के पर्वत दक्षिण पश्चिम मानसून को रोककर पश्चिमी घाट पर वर्षा में सहायक होते हैं। समझ गए। चलिए नेक्स्ट आता है फिर पांचवा पॉइंट। अब तक हमने चार कंप्लीट कर लिए हैं, ठीक है। लास्ट आता है तटीय मैदान एवं द्वीप समूह। पश्चिमी घाट के पश्चिम में तथा पूर्वी घाट के पूरब में तटीय मैदान होते हैं। पश्चिमी तटीय मैदान सकरे हैं, जबकि पूर्वी तटीय मैदान अपेक्षाकृत थोड़ा चौड़े हैं, ठीक है। पश्चिमी तटीय मैदान में कोई ज, कोई बड़ी नदी नहीं है, कहाँ पर? पश्चिम में। जबकि पूर्वी में कौन सी है? महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ये सब हैं। देखिए बिल्कुल आसान भाषा में लिखा है, यहाँ समझाने की जरूरत नहीं है आपको। बंगाल की खाड़ी में गिरने से पूर्व डेल्टा का निर्माण करती है, बहुत इंपॉर्टेंट है। बंगाल की खाड़ी में खाड़ी में गिरने से पहले ये किसका निर्माण करती हैं? डेल्टा का। पूर्वी तटीय मैदान की मुख्य झीलें कौन सी हैं? चिल्का, कोरेलू, कोलेरू, पुलीकट। कौन? चिल्का, कोलेरू, पुलीकट। अब देखते हैं डेल्टा क्या होता है। समुद्र में मिलने से पहले धरातल के कम ढाल एवं नदी के वेग में कमी के कारण नदी का जल कई शाखाओं में बंटकर बहने लगता है। यह त्रिभुजाकार, इंपॉर्टेंट है, त्रिभुजाकार भूभाग की डेल्टा कहलाता है। गंगा एवं ब्रह्मपुत्र नदियाँ विश्व के सबसे बड़े डेल्टा सुंदरवन का निर्माण करती हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पर चलते हैं। तो भारत के दो द्वीप समूह हैं। कौन है? दो द्वीप समूह। कौन कौन से? लक्षद्वीप है, एक अंडमान निकोबार है। लक्षद्वीप समूह अरब सागर में स्थित है। यह मूंगे से बना है। किससे? कोरल से बना है। और इस द्वीप समूह में अनेक छोटे छोटे द्वीप हैं। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह बंगाल की खाड़ी में स्थित है। इस द्वीप समूह में अपेक्षाकृत बड़े हैं। फिर आता है, देखिए ये है तटीय मैदान, जो ये चित्र में दिख रहा है ये है तटीय मैदान। फिर है पूर्वी तटीय मैदान बहुत उपजाऊ है, जहाँ धान चावल की अच्छी उपज होती है। फिर है पश्चिमी तटीय मैदान में मसाले, नारियल, रबड़ की खेती होती है। भारत के व्यापार, पर्यटन, सुरक्षा की दृष्टि से इस द्वीप समूहों का विशेष महत्व है, ठीक है। फिर आते हैं, अब यहाँ से हमारा चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। यहाँ से सही और गलत का बताना है। तो बताइए पहला क्या है? विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट है। क्या सही बात है? ये गलत है, तो ये करेक्ट है। फिर है मसूरी, कुल्लू, दार्जिलिंग आदि पर्यटक स्थल शिवालिक श्रेणी में है। नहीं, ये जब ये सब क्या है? ये सब घूमने वाले स्थान हैं, तो ये इसमें नहीं है। किसमें है ये? ये है ये किसमें था? ये हिमाचल श्रेणी में था। किसमें था ये? हिमाचल श्रेणी, जिसको हम मध्य श्रेणी कहते हैं। ठीक है, फिर आता है हिमाचल में ही था ना, बताइए कमेंट करके। रुक जाइए, हम पीछे ही देख लेते हैं, हम हम खुद कंफ्यूज हो गए। घूमने वाली चीज़ें सब मध्य मध्य हिमालय में ही तो थी। हाँ, ये देखिए हिमाचल प्रदेश में ही है, मध्य वाले मतलब मध्य हिमालय में ये सब घूमने वाली चीज़ें। और इसमें कौन सी थी? जो ये था इसमें हिमाद्री में बृहद हिमालय था। ठीक है, आप लोग हमें भी कंफ्यूज कर देते हैं। चलिए, तो विश्व का सबसे ऊंचा सही है ये, तो ये गलत है। ये कहाँ पर है? ये हिमा हिमाचल वाली श्रेणी में है। फिर है उत्तर के मैदानी भाग का ढाल पूरब से पश्चिम की ओर है, ये गलत है। ये कहाँ से है? जबकि पश्चिम से पूरब की ओर है। फिर आता है गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों द्वारा बनाए गए विश्व के सबसे बड़े डेल्टा का नाम सुंदरवन है, बिल्कुल सही है। फिर आता है लक्षद्वीप मूंगे से बना द्वीप है, बिल्कुल सही है। फिर चलते हैं रिक्त स्थान की पूर्ति में। आता है हिमालय की सबसे दक्षिण में स्थित पर्वत श्रृंखला को क्या कहते हैं? तो ये है शिवालिक। कौन सी है ये? ये शिवालिक है। ठीक है, फिर है गंगा नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तो ये गंगोत्री ग्लेशियर से है। फिर है थार के मरुस्थल की प्रमुख नदी कौन सी है? ये है लूनी नदी है। फिर आता है चंबल और बेतवा नदियाँ किसकी सहायक नदियाँ हैं? तो ये किसकी हैं चंबल और बेतवा? बताइए किसकी हैं, करिए कमेंट पर इसको। भारत के दो द्वीप समूह कौन से हैं, इसको भी कमेंट पर बताइए। ये दो क्वेश्चन आपको होमवर्क के लिए, आप बताइए नीचे आंसर, और सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में नेक्स्ट क्लास के साथ।